नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
वायुसेना अग्निवीर वायु भर्ती के लिए आवेदन शुरू। भारतीय वायुसेना द्वारा पहली बार अग्निवीर भर्ती के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू कर दिए गए हैं। आवेदन के इच्छुक उम्मीदवार एयरफोर्स के भर्ती पोर्टल पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। एयरफोर्स में अग्निवीर को अग्निवीर वायु के नाम से भर्ती की जा रही है। इसके लिए वायुसेना द्वारा भर्ती अधिसूचना अग्निवीर वायु इंटेक जीरो एक दो हज़ार बाईस अग्निपथ स्कीम के अंतर्गत हाल ही जारी की गई थी। अधिसूचना के मुताबिक वायुसेना अग्निवीर वायु भर्ती के लिए रजिस्ट्रेशन 24 जून 2022 को सुबह 10 बजे से 5 जुलाई 2022 की शाम 5 बजे तक किए जाने हैं। अग्निवीर वायु रजिस्ट्रेशन 2022 के दौरान उम्मीदवारों को दो सौ पचास रुपये एग्जाम फीस का भुगतान ऑनलाइन माध्यम से करना होगा। Jharkhand में मानसून की बारिश में शुक्रवार को चौवालीस फीसदी की कमी दर्ज की गई है और सात जिले में साठ प्रतिशत से अधिक की कमी का सामना कर रहे हैं। बता दें, मौसम विभाग के एक अधिकारी ने बताया कि जब 18 जून को Jharkhand में मानसून पहुंचा तो बारिश की कुल कमी 50 प्रतिशत थी। राज्य में अच्छी बारिश होने के कारण 22 जून को बारिश की कमी उनचालीस फीसदी पर आ गई। इसके बाद बारिश की तीव्रता में कमी आई है और शुक्रवार को कमी बढ़कर चौवालीस प्रतिशत तक हो गई। राज्य में इस दौरान 132 मिलीमीटर की सामान्य बारिश के मुकाबले 1 से 24 जून तक चौहत्तर मिलीमीटर बारिश हुई है। 26 जून को पुरानी पेंशन स्कीम लागू करेंगे सीएम Hemant. राजधानी रांची के मोराबादी मैदान में 26 जून को पुरानी पेंशन स्कीम लागू करने की मांग को लेकर सरकारी कर्मियों का पेंशन समाहरणालय होगा। इसमें उड़ीसा, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश सहित विभिन्न राज्यों में पुरानी पेंशन योजना की मांग कर रहे कर्मचारी संगठनों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। बता दें, मिली जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इस महासम्मेलन में बतौर मुख्य अतिथि शामिल होंगे। इस मौके पर वे राज्य में पुरानी पेंशन स्कीम लागू करने की घोषणा कर सकते हैं। नए सत्र से सभी बच्चों को मिलेगा किताब और पोशाक। Jharkhand स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की दो दिवसीय समीक्षा बैठक गुरुवार से रातू स्थित जेसीईआरटी में शुरू हो गई है। विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने जिला शिक्षा पदाधिकारियों और जिला शिक्षा अधीक्षकों को योजनाओं में तेजी लाने, विभागीय दिशा निर्देशों का अनुपालन करने के सख्त निर्देश देते हुए कहा है कि इनके प्रदर्शन के आधार पर ही उन्हें कोई जिम्मेदारी दी जाएगी। उन्होंने अधिकारियों को पोशाक व पाठ्य पुस्तक वितरण में तेजी लाने के निर्देश देते हुए कहा कि पहली जुलाई से शुरू हो रहे नए सत्र के पहले दिन से ही सभी बच्चों के पास नई पाठ्य पुस्तक और पोशाक हो।
Jharkhand में कॉन्ट्रैक्ट कर्मी अब होंगे अस्थायी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने लातेहार में बड़ी घोषणा करते हुए कहा है कि सभी अनुबंध कर्मियों को नियमित करने के लिए सरकार नियमावली बना रही है। उन्होंने साफ शब्दों में कहा है कि अधिकारी जब मन चाहे अनुबंध कर्मियों का ट्रांसफर पोस्टिंग कर देते हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। वह लातेहार में आयोजित प्रमंडल स्तरीय बिरसा किसान सम्मान समारोह के तहत केसीसी वितरण समारोह में बोल रहे थे। बोर्ड परीक्षा में असफल स्टूडेंट को एनआईओएस दे रहा मौका। एनआईओएस क्षेत्रीय केंद्र रांची में स्ट्रीम टू में नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। जैक, सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड परीक्षा में असफल विद्यार्थी बोर्ड परीक्षा के समकक्ष एग्जाम दे सकते हैं। इससे एक साल बच जाएगा। असफल अभ्यर्थी या अंक से असंतुष्ट अभ्यर्थी 15 जुलाई तक स्ट्रीम टू में शामिल हो सकते हैं। बता दें, आवेदन प्रक्रिया वेबसाइट पर पूरी होगी। क्षेत्रीय निदेशक डॉक्टर राजीव प्रसाद ने बताया है कि स्ट्रीम टू में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों की परीक्षा अक्टूबर में होगी। दिसंबर के पहले सप्ताह में रिजल्ट जारी होगा। सिमडेगा की दो बेटियों का कॉमनवेल्थ गेम्स के लिए चयन। कॉमनवेल्थ गेम्स के लिए भारतीय महिला हॉकी टीम में सिमडेगा जिला की दो खिलाड़ी सलीमा टेटे और संगीता कुमारी का चयन हुआ है। इस खबर से जिले के लोग काफ़ी खुश हैं। विशेष तौर पर करंगागुड़ी के नावाटोली तथा बड़की छापर गांव में खुशी का माहौल है। बता दें, हॉकी इंडिया ने इंग्लैंड के बर्मिंघम में 28 जुलाई से शुरू होने वाले कॉमनवेल्थ गेम के लिए 18 सदस्यीय भारतीय महिला हॉकी टीम का चयन किया है। इस टीम में सिमडेगा की दो महिला खिलाड़ी सलीमा टेटे और संगीता कुमारी का चयन किया गया है। एसीबी ने गढ़वा और बोकारो में दो पुलिसकर्मी को घूस लेते किया गिरफ्तार। शुक्रवार को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने गढ़वा और बोकारो में दो पुलिसकर्मियों को घूस लेते गिरफ्तार किया है। गढ़वा के श्री बंशीधर नगर में पलामू एसीबी की टीम ने एसडीपीओ ऑफिस के रीडर अनिल सिंह को आठ हजार रुपये घूस लेते गिरफ्तार किया। वहीं धनबाद एसीबी की टीम ने बोकारो के जरीडीह थाना के एएसआई गुप्तेश्वर पांडे को तीन हजार घूस लेते गिरफ्तार किया है। बता दें, पलामू एसीबी की टीम ने गढ़वा स्थित श्री बंशीधर नगर के एसडीपीओ कार्यालय के रीडर अनिल सिंह को गिरफ्तार किया है। जमशेदपुर के टाटा जू का होगा विस्तार। कोरोना संक्रमण के कारण पिछले दो साल से जमशेदपुर का टाटा जू भी दर्शकों के लिए बंद है। धीरे धीरे स्थिति सामान्य होने के बाद वर्ष 2019 के बाद इस मई महीने में पैंतीस हजार पर्यटक टाटा जू आए। वहीं दस हजार चार सौ छत्तीस बच्चों ने गर्मी की छुट्टी में इसका आनंद उठाया। अब पर्यटकों को जू खूब भाने लगा है। टाटा जू बच्चे समेत बड़ों को हमेशा आकर्षित किया है। जू में शेर और बाघ के अलावा हिरन की सरपट दौड़, विशाल काया दरियाई घोड़ा समेत अन्य जंगली जानवरों की अटखेलियां देखने की बनती है। बता दें 25 हेक्टेयर में फैले इस जू का अब और विस्तार हो रहा है। dumka में सड़क हादसे में उप प्रमुख और पारा शिक्षक की मौत। dumka सिउड़ी मार्ग पर मसानजोर थाना के समीप बस पड़ाव के सामने ट्रक के धक्के से रानीश्वर प्रखंड के नवनिर्वाचित उप प्रमुख रंजीत दास और पारा शिक्षक राकेश उर्फ लिटिल पांडे की मौत हो गई है। बता दें चार अन्य गंभीर रूप से घायल भी हैं। दुर्घटना के तुरंत बाद मसानजोर पुलिस सभी को पुलिस वैन से सीएचसी रानीश्वर पहुंचाया। श्रावणी मेले के उद्घाटन में 18 दिन बचे। श्रावणी मेले के उद्घाटन में महज 18 दिन शेष रह गए हैं। ऐसी परिस्थिति में मेला क्षेत्र में तैयारियां तेज कर दी गई है। कांवरिया पथ में पीएचईडी से चापानल के लिए नई बोरिंग शुरू कर दी गई है। कांवरिया पथ पर बालू चालने का काम किया जा रहा है। 30 जून से बालू बिछाने का कार्य शुरू कर दिया जाएगा। बता दें शुक्रवार को कांवरिया पथ पर सभी बड़े गड्ढों के लेबलिंग कर दी गई है। विद्युत विभाग से तार की मरम्मत की जा रही है। पीएचईडी के शौचालय की साफ सफाई की शुरुआत की गई है। वन विभाग द्वारा गेस्ट हाउस व शेड की साफ सफाई की जा रही है। वहीं बीएड कॉलेज मैदान में पंडाल निर्माण का काम शुरू हो गया है। रूट लाइनिंग में आरके मिशन से बीएड कॉलेज तक कांवरियों के लिए अस्थायी शेड का निर्माण किया रहा है। dumka के एसपी कॉलेज में हॉस्टल में रैगिंग। dumka के एसपी कॉलेज परिसर स्थित आदिवासी कल्याण छात्रावास संख्या पाँच में जूनियर छात्रों के साथ रैगिंग का मामला सामने आया है। जूनियर को सीनियर द्वारा नग्न कर पीटने की शिकायत शुक्रवार की शाम नगर थाना पहुँची। पीड़ित छात्रों ने अपने ही कॉलेज के सीनियर छात्रों पर आरोप लगाया है। इस संबंध में शिकायतकर्ता विमल मुर्मू ने बताया कि वे आदिवासी कल्याण छात्रावास संख्या पाँच में रहकर पढ़ाई कर रहे हैं। 22 जून की आधी रात को छात्रावास के ऊपरी मंजिला में रह रहे सीनियर छात्रों ने जूनियर छात्रों को कमरे से बुलाया। ऊपरी मंजिल के कमरे में बंद कर पहले पिटाई की। विरोध करने पर आरोपियों ने सभी छात्रों को नग्न कर पीटा। Jharkhand में आकाशीय बिजली से चार लोगों की मौत। Jharkhand से बुरी खबर है, यहाँ आसमानी बिजली ने चार लोगों की जान ले ली है। मरने वालों में तीन बच्चे और एक महिला शामिल है। बता दें मां और बेटी ने वज्रपात की चपेट में आकर एक साथ दम तोड़ दिया है। वहीं पलामू में शुक्रवार को वज्रपात का कहर हुआ। तीन अलग अलग घटनाओं में चार लोगों की मौत हो गई है। मरने वालों में मां बेटी भी शामिल हैं।
Jharkhand में नौ सौ इक्यानवे क्लर्क की बम्पर वैकेंसी। Jharkhand सरकार के विभिन्न विभागों में नौ सौ इक्यानवे निम्न वर्गीय लिपिक स्टेनोग्राफर की नियुक्ति को लेकर होने वाली Jharkhand इंटरमीडिएट स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022 में शामिल होने के लिए अब 10 जुलाई तक ऑनलाइन निबंधन हो सकेगा। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने ऑनलाइन आवेदन की समय सीमा अपरिहार्य कारण बताते हुए बढ़ा दी। पहले ऑनलाइन निबंधन की अंतिम तिथि 26 जून निर्धारित थी। राष्ट्रपति चुनाव में द्रौपदी मुर्मू का समर्थन करेंगे हेमंत सोरेन। राष्ट्रपति चुनाव के लिए Jharkhand मुक्ति मोर्चा आज अपने पत्ते खोलेगा। राष्ट्रपति चुनाव में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू का समर्थन करने का निर्णय ले सकता है। बता दें, मोर्चा के भीतर खाने इसे लेकर दबाव है और ज़्यादातर विधायक और वरीय नेता इस पक्ष में हैं कि एक आदिवासी को देश के सर्वोच्च पद पर बैठने का मौका मिला है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा की राजनीति का केंद्र बिंदु आदिवासी है। हेमंत सोरेन के सेक्रेटरी आईएएस विनय चौबे पर हाथ डालेगी ईडी। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर लगातार हमला बोल रहे भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने ट्वीट पर फिर बड़ा दावा करते हुए सरकार में सनसनी मचा दी है। भाजपा नेता ने कहा है कि ईडी हेमंत सोरेन के सचिव विनय कुमार चौबे से पूछताछ करने वाली है। निशिकांत ने अपने ट्वीट में लिखा, जानकारी के अनुसार प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने Jharkhand के मुख्यमंत्री के सचिव विनय चौबे जी को बुलाने का निर्णय लिया है। सचिव महोदय से एक साल के अंदर तीन बार शराब की नीति बदलने के पीछे की कहानी उनकी जुबानी समझी जाएगी। मोमेंटम Jharkhand का सीआईडी जांच। Jharkhand के पूर्ववर्ती सरकार में बहुचर्चित मोमेंटम Jharkhand में अनियमितता के आरोप की जांच की जिम्मेदारी Jharkhand पुलिस की अपराध अनुसंधान विभाग कर सकती है। उद्योग विभाग के मंत्री के रूप में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इससे संबंधित प्रस्ताव पर अपनी सहमति दे दी है। अब फाइल गृह विभाग पहुँच गई है, जहां विचार विमर्श चल रहा है। बता दें, पूर्व में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मोमेंटम Jharkhand के दौरान कथित घोटाले की जांच भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो से कराने की घोषणा की थी, जिस पर विचार विमर्श हुआ और इसके तकनीकी पहलुओं की भी जानकारी ली गई। सीएम खनन लीज मामला में 30 जून को विस्तृत सुनवाई। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के लीज आवंटन और उनके करीबियों के सेल कंपनियों में निवेश संबंधी मामलों की गुरुवार को Jharkhand हाईकोर्ट में वर्चुअल सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान मुख्यमंत्री की ओर से 11 जुलाई तक सुनवाई स्थगित करने का आग्रह किया गया, जिसे अदालत ने नामंजूर करते हुए कहा कि जब तक इस मामले में सुप्रीम कोर्ट से स्टे नहीं आ जाता तब तक सुनवाई जारी रहेगी। मामले की सुनवाई chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ में हुई। अदालत ने शिवशंकर शर्मा की ओर से दायर दोनों याचिकाओं पर अगली सुनवाई के लिए 30 जून की तिथि तय की है।
Jharkhand पारा शिक्षकों ने सरकार को लिखा खास चिट्ठी। अस्थायीकरण व सेवा शर्त नियमावली को लेकर आंदोलन को धार देने के लिए पारा शिक्षकों के विभिन्न संघों को मिलाकर गठित किया गया एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा भंग हो गया है। बता दें, मोर्चा के संयोजक विनोद बिहारी महतो ने Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के निदेशक किरण कुमारी पासी को इसकी लिखित जानकारी दी। उन्होंने अब होने वाली बैठक में अलग अलग संघों के नाम से पत्र जारी करने तथा संबंधित संघों के पदाधिकारियों को बुलाने का अनुरोध किया है। साथ ही महतो ने अपने पत्र में Jharkhand राज्य सहयोगी शिक्षक संघ का अध्यक्ष विनोद तिवारी को बताते हुए उनके नाम से पत्र जारी करने का अनुरोध किया है। राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू के नॉमिनेशन में सुदेश महतो हुए शामिल। राष्ट्रपति चुनाव में सत्ताधारी राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए की ओर से राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू ने नामांकन पत्र दाखिल किया। इस मौके पर जहां पीएम मोदी समेत एनडीए और उसके सहयोगी दल के नेता मौजूद थे, वहीं आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो भी साथ दिखे। बता दें कि केंद्रीय मंत्री सह खूंटी सांसद अर्जुन मुंडा राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू के प्रस्तावक बने हैं। धन्यवाद।